नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Gold MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने Gold MCX का चार्ट है जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और अभी जो करंट लाइव मार्केट चल रहा है, इसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में कौन से प्राइस लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है, क्या हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Gold MCX का चार्ट। दोस्तों, कल और उससे पहले ट्रेडिंग सेशन में हमने जिस तरीके की मूवमेंट देखी है, सबसे पहले हम उसे थोड़ा सा रिव्यू करने की कोशिश करते हैं और फिर आगे हम ये देखेंगे कि कौन से लेवल्स हमें नज़र आ रहे हैं। मार्केट में एक रेंज कंटिन्यू थी जो बहुत छोटी सी थी और एंड होने से जस्ट पहले मार्केट ने एक टर्न लिया था ऊपर की साइड में, वो भी कंटिन्यू रहा था। कुछ ज़्यादा स्ट्रॉन्ग साइन नहीं थे किसी भी साइड के, पर एक चीज़ थी कि मार्केट को सपोर्ट मिला हुआ था, थोड़ी सी उस स्ट्रेंथ के और मजबूत होने के चांसेस थोड़े से ज़्यादा लग रहे थे। नेक्स्ट डे मार्केट ने गैप अप ओपनिंग के साथ शुरुआत करी अपनी। इवनिंग सेशन स्टार्ट हुआ था, पूरे दिन गोल्ड यूएसडी में ट्रेड चलता रहा, तो बहुत ही ज़्यादा क्लियर था कि मार्केट में एक गैप अप ओपनिंग होगी और ओपनिंग काफ़ी ऊपर हुई। वहाँ से मार्केट ने अपने आप को ऊपर के लेवल्स पे सस्टेन करने की कोशिश की, पर मार्केट धीरे धीरे एक करेक्टिव फेज में आ गया और जो क्लोजिंग थी इसकी वो अपने ओपनिंग से काफ़ी मतलब इंट्राडे में ही हम कह सकते हैं कि थोड़ी सी ज़्यादा नीचे हुई और इस ट्रेंड को मार्केट ने कंटिन्यू करा एंड तक, मतलब एक साइडवेज ट्रेंड चलता रहा, बहुत ज़्यादा मार्केट ने करेक्शन नहीं दिखाई। आज हमने देखा अभी मार्केट में गैप डाउन ओपनिंग और मार्केट अभी अपने आप को लोअर लेवल पे सस्टेन करता हुआ अभी हमें करंटली नज़र आ रहा है। और ये लोअर लेवल वो लेवल है जो इसने अभी तीन दिन से मेंटेन किया हुआ है, आज का दिन, कल का दिन और उससे पहला दिन। मार्केट ने इस प्राइस रेंज को एक मेंटेन करके, ये अभी पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे हम डिस्कस कर रहे हैं, थोड़ा सा और टाइम फ्रेम जब बढ़ाएंगे तब थोड़ा सा ज़्यादा क्लियर हो जाएगा कि किस तरीके से मार्केट आगे के लिए मूव करने की कोशिश कर रहा है। ठीक है, गैप डाउन ओपनिंग है। एक चीज़ बिल्कुल क्लियर है कि जो कंसोलिडेशन हम एक्सपेक्ट एक्सपेक्ट कर रहे थे मार्केट में वो अभी हमें नज़र आने लगी है। ऊपर गया मार्केट फोर्टी फाइव टू हंड्रेड तक जाने की एक बहुत इजीली चांसेस भी लग रहे थे, तो वहाँ पर मार्केट गया, रेजिस्टेंस फेस किया और वहाँ से थोड़ा करेक्शन, और अभी करीब चार सौ प्लस पॉइंट का एक करेक्शन मार्केट में आ चुका है। तो देखते हैं अभी आगे कैसा रहता है कैसा नहीं रहता। पर कल एक चीज़ बहुत क्लियरली शो हुई, कल एक जो मैंने वीडियोस वीडियो अपलोड करा था गोल्ड यूएसडी का, वहाँ पर मैंने एक प्राइस बताया था 1743 कि वहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है इसमें, तो वो रेजिस्टेंस को मार्केट ने कंफर्म किया है। वो एक इंपॉर्टेंट साइन है जो ये चीज़ इंडिकेट कर रहा है कि अभी फ़िलहाल गोल्ड ने एक एक कंसोलिडेशन फेज को बनाया हुआ है। तो जब इस इसमें से कोई ब्रेकआउट दिखेगा ऊपर या नीचे कहीं भी तो उसके बाद ही एक नया ट्रेंड मार्केट में शुरू होगा। पर फिलहाल ऊपर के लेवल पे एक रेजिस्टेंस है, नीचे में अब फिर से सपोर्ट मिलेगा। और देखिए ये जो ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस का जो ये सिलसिला चलेगा ना, ये थोड़ा सा कंटिन्यू रहना चाहिए, तब ये कंसोलिडेशन थोड़े बड़े टाइम पीरियड का रह सकता है। अदरवाइज मार्केट में जो डाउन ट्रेंड है वो इस रिकवरी के बाद फिर से कंटिन्यू होने के चांसेस बन सकते हैं। खैर फिलहाल करंट प्राइस है forty four thousand seven hundred। आगे देखते हैं कि क्या व्यू नज़र आ रहा है। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे देखते हैं थोड़ा सा। यहाँ पर अगर हम देखें तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ जिस सपोर्ट की मैं बात कर रहा था, ये एक तेज़ी हमें नज़र आई। उसके बाद मार्केट ने इस रेंज को थोड़ा एक सपोर्ट लेके काम किया। यहाँ पर ये हमें सपोर्ट नज़र आ रहा है, थोड़ी सपोर्टिव रेंज है। अभी मार्केट यहाँ पर किस तरीके से काम करेगा, कैसे नहीं करेगा, इसे ब्रेक कर देगा या नीचे जाने लगे या फिर यहाँ से मार्केट थोड़ा सा और टर्न ले सकता है। ये सिर्फ इंट्राडे में, मतलब आफ्टरनून सेशन तक आप समझ लीजिए कि ये इस तरीके का सिनेरियो रह सकता है। उसके बाद आज अच्छी मूवमेंट आने के भी चांसेस लग रहे हैं। थोड़ा सा और ऊपर मार्केट, फिर यहाँ से वापस नीचे आकर मार्केट उन्हीं लेवल्स पे सस्टेन करता हुआ नजर आ रहा है जो इसने एक सपोर्ट बेस बनाया हुआ है अभी अपने तीन दिन के अंदर अंदर। तो इस तरीके का एक सिनेरियो अभी नज़र आ रहा है, काफ़ी इंपॉर्टेंट साइन है। पर देखते हैं मार्केट यहाँ सस्टेन करता है, एक थोड़ा सा इंट्राडे में रिकवरी दिखाता है या नहीं दिखाता। तो दोस्तों और थोड़ा सा आगे चलते हैं, एक बार एक घंटे के टाइम फ्रेम पे वहाँ देखते हैं कि क्या व्यू नज़र आ रहा है। एक घंटे के टाइम फ्रेम पे अगर हम देखें तो मार्केट में एक सेलिंग, उसके बाद थोड़ी सी रिकवरी, फिर सेलिंग, फिर सेलिंग, फिर सेलिंग, सेलिंग और सेलिंग। यहाँ पर मार्केट ने four four one five zero का एक प्राइस टच किया, वहाँ से मार्केट में थोड़ी रिकवरी, फिर रिकवरी को एक्सटेंड करा। हाई मेरे ख्याल से 165 का एक बार हाई चेक कर लेते हैं, कल का क्या लगा था, 167, 167 का इसका हाई लगा है, 200 तक की एक्सपेक्टेशन थी, लगभग वो लेवल टच हुआ। और उसके बाद मार्केट ने एक करेक्शन दिखाई है जो 710 पे अभी मार्केट ट्रेड कर रहा है। अभी तो देखकर ये लग रहा है कि मार्केट सिर्फ इस रेंज में कंसोलिडेट कर रहा है, पर ये रेंज इतनी नहीं रहेगी, ये अभी काफ़ी बड़ी होने वाली है। तो देखते हैं अभी आगे कैसा रहता है कैसा नहीं रहता। पर इस टाइम फ्रेम पे, एक घंटे के टाइम फ्रेम पे काफ़ी क्लियर है कि मार्केट ने एक रिकवरी फेज दिखाने की कोशिश करी, उसके बाद थोड़ा सा ये जो करेक्शन आ रही है ये इसलिए है क्योंकि जो इसका ओवरऑल ट्रेंड है वो नीचे की साइड में है। तो रिकवरी में अगर इन केस 45,500 अगर ब्रेक होता तो मार्केट में थोड़ी जो स्ट्रेंथ है वो ज़्यादा बन सकती थी। जो ये रिकवरी है ये फिर और तेज़ी में आ सकती थी, मार्केट फिर और ऊपर जाता तो। पर यहाँ पर इन लेवल्स पे एक बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, जब तक ये प्राइस ब्रेक नहीं हो जाते तब तक मार्केट में एक रेजिस्टेंस बनता रहेगा, कहीं भी बनता रहेगा। वो देखते हैं फिर आगे कैसा रहता है कैसा नहीं रहता मार्केट। एक और रीज़न रहा है जो इसमें ये रेजिस्टेंस दिखा रहा है, वो है आ, वही जो मैं डिस्कस करता हूँ आपसे U S D I N R, उसका कन्वर्जन रेट हमेशा गोल्ड को डायरेक्टली इम्पैक्ट करता रहेगा। उसमें हमने पिछले कई दिनों में देखा कि एक जो एक पुल बैक आया था, एक जो रैली बनी थी वो दो दिन में फरवरी के लास्ट ट्रेडिंग डे में मार्केट ने एकदम से एक तेज़ी दिखाई थी, वो कहीं ना कहीं ख़त्म होती हुई हमें नज़र आ रही है और प्राइसेस जो हैं वापस अपने लोएस्ट लेवल पे वहाँ पर नज़र आ रहे हैं। तो उस वजह से गोल्ड के प्राइसेस में, Gold MCX में एक हमें एक प्रेशर, एक रेजिस्टेंस हमें देखने को मिला है। तो और थोड़ा सा आगे चलते हैं चार घंटे के टाइम फ्रेम पे। देखिए ये जो मैं U S D I N R से आपको बताता हूँ ये फंडामेंटल नहीं है, ये एक फैक्टर है जो इन्वॉल्व होता है इसके रेजिस्टेंस में, इसके सेलिंग प्रेशर में। ये कोई फंडामेंटल जैसा कुछ नहीं है कि वहाँ पर प्राइस अगर नीचे आ रहे हैं तो गोल्ड नीचे आएगा। फंडामेंटल एक अलग चीज़ है कि उसका थ्योरेटिकल मीनिंग होता है कि अगर उसमें स्ट्रेंथ बनती है तो गोल्ड किस तरीके से रिएक्ट करता है। वो सिर्फ प्योरली कन्वर्जन रेट है, मतलब आप टू इंटू टू कर रहे हैं तो फोर आ रहा है, ये सिर्फ इसी तरीके से है। तो अभी अगर हम इस ट्रेंड पे भी देखें चार घंटे के टाइम फ्रेम पे, यहाँ भी हम देख रहे हैं मार्केट में सेलिंग जो कंटिन्यू है काफ़ी टाइम से, और अभी ये एक स्मॉल रिकवरी के बाद यहाँ भी अगर हम देखें ना तो मार्केट ने इस प्राइस पे कितने बड़ा एक विक साइज लिया है कैंडल का, मतलब कितनी ऊपर तक गई पर वहाँ से पूरा सेलिंग मार्केट ने दिखाई और उसके बाद ये थर्ड रेड कैंडल क्रिएट होती हुई हमें नजर आ रही है। होगी या नहीं होगी वो एक अलग चीज़ है, चार घंटे की कैंडल है तो हो सकता है कि ग्रीन में क्लोज हो जाए, पर एक चीज़ है कि मार्केट को ऊपर के प्राइसेस पे एक रेजिस्टेंस फेस करने को मिल रहा है, ये चीज़ अभी कंफर्म हो रही है। थोड़ा सा और आगे चलते हैं एक बार डेली चार्ट्स पे, वहाँ देखते हैं कि क्या व्यू नज़र आ रहा है। डेली चार्ट्स पे अगर हम देखें मार्केट में सेलिंग और यहाँ से धीरे धीरे मार्केट में एक अप ट्रेंड और यहाँ से फिर मार्केट में ये सेलिंग, फिर थोड़ी रिकवरी, फिर सेलिंग। ओवरऑल ट्रेंड देखिए, बीच में जब ये 56,000 लगा था उसके बाद बहुत सारे ऐसे सिनेरियो बने कि ये जो चीज़ें होती है ना, जब तक मार्केट इस तर, इस तरीके से ट्रेड करता रहता है तब तक वो हमें परेशान करता रहता है कि क्या मार्केट गिरेगा, क्या मार्केट गिरेगा, गिरेगा भी या नहीं गिरेगा, ये सारे क्वेश्चंस हमारे माइंड में आते रहते हैं। फाइनली गिरा, नीचे आया, फिर यहाँ से एक और रिकवरी, एक पुल बैक दिखाया, फिर अगेन सेम थिंग, मार्केट ऊपर जा रहा है 54,000, 53,000, ये सारे लेवल्स 56,000, सारे लेवल्स फिर से डिस्कस होने लग जाते हैं। पर जब तक कोई एक स्ट्रॉन्ग लेवल के ऊपर मार्केट सस्टेन नहीं करता तब तक अपना व्यू इतने बड़े टाइम फ्रेम में भी नहीं बदलना चाहिए। मतलब ये हम डेली चार्ट्स पे देख रहे हैं। अभी आज अगर जब ये चार्ट पूरा फॉर्म हो चुका है, तब हम बिल्कुल देखते ही कह सकते हैं कि हाँ इसमें तो सेलिंग है, मार्केट में तो कहीं पर बाइंग नज़र ही नहीं आ रही। पर ये जो टाइम फ्रेम है ना, मार्केट में ये छोटी छोटी कैंडल नीचे मार्केट गिर नहीं रहा, ये आपको सिर्फ मतलब एक तरीके से आप निराश होने लगते हैं कि आपने जो सेलिंग की पोजीशन ली हुई है कि मार्केट नीचे आएगा या नहीं आएगा। एकदम से देखते हैं, एक दिन बहुत होता है पूरी की पूरी उस अप ट्रेंड को ख़त्म करने के लिए, सिंगल डे। और ये सिर्फ शॉर्ट सेलिंग में नहीं होता, ये चीज़ें बाइंग में भी काम करती हैं। मार्केट जब ऊपर जा रहा होगा और वहाँ से थोड़ा थोड़ा ऐसे नीचे दिख रहा होगा, एक दिन आएगा मार्केट सारा का सारा एक अप ट्रेंड में ऊपर। तो ये सेशंस आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। वापस चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, उन लेवल्स को डिस्कस करते हैं जो हमारे लिए आज इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। सबसे पहली चीज़ कि एक चीज़ हमें क्लियर हो रही है कि मार्केट में कंसोलिडेशन है, तो एटलीस्ट अब हम हायर लेवल पे लॉन्ग पोजीशन बिल्ड करने से थोड़ा सा बचेंगे, ठीक है। जब तक 45,500 ब्रेक नहीं होता तब तक हमारी आ, कम से कम यही कोशिश रहेगी कि ऊपर के लेवल्स पे हम आ, सेलिंग के लिए एक अच्छा लेवल फाइंड आउट करेंगे। तो लेवल आपको कहाँ का मिलता है कहाँ का नहीं मिलता उसमें वो एक देखने की चीज़ होगी। दूसरी, आ, अगर कोई भी स्ट्रेंथ इसमें या फिर एक थोड़ी सी इस रिकवरी को अगर मार्केट ने और थोड़ा सा कंटिन्यू करना है, forty four thousand nine hundred fifty ये एक प्राइस है जो इसमें ऊपर बढ़ते हुए, मतलब यहाँ से ढाई सौ रुपये ऊपर मार्केट अगर उसे ब्रेक करता है तो मार्केट में एक थोड़ा सा कंसोलिडेशन का फेज़ ऊपर के ही लेवल्स पे थोड़ा कंटिन्यू रह सकता है, ठीक है। इस तरीके के चांसेस बन रहे हैं। बहुत इंपॉर्टेंट लेवल नहीं है क्योंकि ऊपर में फिर से एकदम से इसे एक रेजिस्टेंस फेस करने को मिल सकता है। बस ये है कि जो जो सेलिंग प्रेशर है वो वहाँ पर थोड़ा सा लूज होता हुआ नजर आएगा हमें। नीचे में जो इंपॉर्टेंट लेवल है वो है four four five five zero. ये मॉर्निंग सेशन में ब्रेक होता हुआ नज़र नहीं आ रहा, आफ्टरनून सेशन तक भी ब्रेक होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। तो अभी फ़िलहाल जैसे अभी मॉर्निंग टू आफ्टरनून सेशन जो रहेगा उसमें आप शॉर्ट सेलिंग करने से थोड़ा बचें। मतलब मैं बाइंग को भी नहीं कह रहा, शॉर्ट सेलिंग को भी नहीं कह रहा, मार्केट को थोड़ा सा अवॉइड करें, ठीक है। इवनिंग सेशन के आसपास आपको एक अच्छे प्राइस मिल सकते हैं, अच्छा ट्रेंड मिल सकता है, वहाँ का आप वेट कीजिए। मॉर्निंग सेशन आपको थका देगा, निराश कर देगा, आप ट्रेड लेके हो सकता है फंस जाएं या फिर ये हो सकता है कि आपको प्रॉफिट ही ना मिले।
मतलब आपके ही प्राइस के आसपास कहीं मार्केट ट्रेड करता रहे। तो ये दो प्राइस हैं जिसमें ये वाला प्राइस बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। 550 के नीचे अगर मार्केट आता है तो मार्केट में जो सेलिंग है वो काफ़ी स्पीड से होनी शुरू हो सकती है, जिसमें आ, हो सकता है रीटेस्ट करने की कोशिश हो 44,000 के आसपास के लेवल्स। तो ये एक चीज़ रहेगी जो हमें नोट करनी है। ऊपर में जो लेवल है वो जो इम्पोर्टेंट लेवल है वो अगेन 45500 ही है, इसमें कोई चेंज नहीं है। इसके बाद वो काफ़ी ज़्यादा ऊपर हो जाएगा वैसे, पर 47,900 ये एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल रहने वाला है। ये रिवर्सल तो यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा, ये वो प्राइस होगा जो मार्केट में एक बुल रन ला सकता है, ठीक है। तो 45500 आपके लिए एक इंपॉर्टेंट लेवल है, जिसके बाद मार्केट में एक अच्छी जंप आ सकती है, क्योंकि इसके बाद ओपन स्पेस यहाँ पर इसे मिल रहा है करीब ढाई हज़ार पॉइंट का, तो वो एक कंसर्न रहेगा सेलर्स के लिए। 45500 के बाद सेलिंग को होल्ड करना बहुत ज़्यादा गलत होगा। सेलिंग को आप अभी तो खैर कंसोलिडेशन है तो अभी तो ऐसा कोई रिस्क लग नहीं रहा मार्केट में। फ़िलहाल फाइव फिफ्टी का एक लेवल है, ये हमें थोड़ा सा देखना है कि मार्केट इसे ब्रेक करता है नहीं करता, और थोड़ा इवनिंग सेशन को हम देखेंगे कि मार्केट नीचे कोई कंटिन्यू रखता है या फिर कंसोलिडेशन में ऊपर के प्राइसेस को होल्ड करेगा। 550 ब्रेक हो जाए तो सेलिंग में एंटर कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था मेरा Gold MCX पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।